नमस्कार, nakshatra duniya चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के वीडियो में हम केतु ग्रह से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विचार करने वाले हैं। इसके अलावा केतु ग्रह किस राशि में अच्छा फल देते हैं इसे भी समझेंगे। केतु ग्रह किस ग्रह के साथ अच्छा रिजल्ट सामान्यतः देता है इसे भी समझने का प्रयास करेंगे और किन भावों में केतु के अच्छे रिजल्ट देखे जा सकते हैं इसे भी समझने का प्रयास आज के वीडियो में करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, केतु हमारी कुंडली के अंदर अच्छा प्रभाव देगा या बुरा प्रभाव देगा इसे हम समझेंगे। एक एक करके चीज़ों को लेने का प्रयास मैंने आज के वीडियो में किया है, परंतु उसके पूर्व हम केतु से संबंधित बातों पर चर्चा कर लेते हैं ताकि हमें आगे वाली बातों को समझने में आसानी हो जाए। देखिए, केतु आध्यात्म का प्रमुख कारक ग्रह है, वैराग्य, ठीक है, मोक्ष का कारक ग्रह। आध्यात्म के लिए हालांकि गुरु ग्रह की स्थिति देखी जाती है, लेकिन केतु यदि कुंडली के अंदर शुभ होकर शुभ भावों में बैठा हुआ है तो व्यक्ति को ये वैराग्य की तरफ मोड़ता है, मोक्ष की तरफ मोड़ता है। यानी केतु का व्यवहार की बात करें तो आप लगभग गुरु जैसा प्रभाव इसका देखने को मिलेगा, परंतु गुरु ग्रह की बात अलग है। केतु ग्रह जो है वो स्वरभानु नामक राक्षस का जो धड़ था उसका हिस्सा, यानी आप जब कभी भी केतु की इमेज देखेंगे तो आप पाएंगे कि केतु बिना सिर का एक प्रकार का धड़ है, ठीक है, जिसमें हाथ पैर सब कुछ है लेकिन सिर नहीं है। यानी केतु जिस भी भाव में बैठेगा कुंडली के अंदर वहां पर एक भटकाव लाता है। कोई ना कोई बात ऐसी होती है व्यक्ति के जीवन काल में जिससे संबंधित व्यक्ति तड़पता रहता है, यानी उम्मीद करता रहता है कि यार ये काम व्यक्ति का पूरा हो जाता, परंतु वह पूरा नहीं हो पाता, तो व्यक्ति विरक्त होकर आध्यात्म की तरफ फिर मुड़ता है। तो इस प्रकार का ग्रह केतु, ठीक है, तंत्र मंत्र का कारक है, षड्यंत्र वाला ग्रह आप मान सकते हैं, पकड़ में ना आने वाले रोग, इनका कारक ग्रह है केतु, ठीक है। लेकिन हम समझेंगे आज कि केतु हमारी कुंडली में यदि बैठा है तो वो अच्छा फल देगा अथवा नहीं। इसके पहले हम कुछ और बातों को समझ लेते हैं। ध्यान रखें, केतु किसी भी भाव में यदि बैठा हुआ है, वहां पर नौ नंबर का राशि का अंक लिखा मिले तो समझ लीजिए केतु ग्रह उच्च का होकर बैठा हुआ है, यानी अच्छे प्रभाव ये देगा, लेकिन ज़्यादा अच्छे फलों की उम्मीद हम नहीं कर सकते। तीन नंबर की राशि में बैठा हुआ है तो समझ लीजिए कि केतु ग्रह नीच का होकर बैठा हुआ है। अश्विनी, मघा और मूल, ये तीन नक्षत्र हैं केतु के। इन भावों में केतु यदि बैठा होता तो सामान्यतः अच्छे फल देता है, यदि शुभ भावों के अंदर बैठा हुआ हो तब। मित्रों, केतु ग्रह कुंडली के दूसरे भाव में और कुंडली के अष्टम भाव में अति विशिष्ट कारक ग्रह माना गया है और इन्हीं भावों के अंदर ये भाव कारक ग्रह भी माना जाता है। यानी केतु दूसरे भाव में और कुंडली के अष्टम भाव में अच्छे फल देता है। अब क्या फल देता है, इन फलों की चर्चा आज हम नहीं कर रहे हैं, इनके लिए ऑलरेडी वीडियो बनाया जा चुका है जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप यहाँ से फलों पर विचार कर सकते हैं या फलों के विषय में जानकारी हासिल कर सकते हैं। मित्रों, आइए विचार करते हैं कि यदि हमारी कुंडली में केतु ग्रह किसी भाव में बैठा हुआ है तो वह हमें शुभ फल देगा अथवा नहीं। देखिए, केतु ग्रह किसी भी भाव में बैठा हुआ है, वहां पर यदि गुरु ग्रह बैठे हुए हैं तो इसका मतलब ये है कि केतु के आपको सामान्यतः अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, परंतु कुछ कंडीशन हैं जिनको हमें देखना होगा।
कि केतु जिस भाव में बैठा हुआ है वहाँ केतु की नीच राशि नहीं होना चाहिए, यानी केतु तीन नंबर के अंक पर नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, गुरु भी अपनी नीच राशि में नहीं होना चाहिए, यानी मकर राशि में नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी केतु और गुरु दोनों की नीच राशि नहीं होना चाहिए। और केतु या तो मित्र राशि में बैठा हो या गुरु मित्र राशि में बैठा हो, यानी इस प्रकार की राशि में गुरु और केतु बैठे हों कि वो उनकी नीच राशि कम से कम ना हो और शत्रु राशि ना हो, ठीक है। शत्रु राशि फिर भी चल जाएगा लेकिन नीच राशि नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको गुरु और केतु के अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। हालांकि इसका दूसरा पहलू ये भी है कि गुरु और केतु जब साथ बैठेंगे तो एक गुरु चांडाल योग का निर्माण भी ये करते हैं, परंतु केतु क्योंकि मोक्ष का कारक ग्रह है और गुरु आध्यात्म यानी धर्म के प्रमुख कारक ग्रह हैं, जब ये दोनों साथ मिल जाएंगे तो गुरु ग्रह का बल काफ़ी अधिक बढ़ जाएगा, ठीक है। तो व्यक्ति को ये धार्मिक बनाते हैं, आध्यात्मिक किस्म का ऐसा व्यक्ति होता है। हालांकि केतु बिना धड़ वाला शरीर है, यानी अस्थिरता होती केतु के अंदर, जहां भी केतु बैठेगा उस भाव से संबंधित अस्थिरता लाता है, ये निश्चित बात है। परंतु गुरु का साथ मिल जाने के कारण केतु को एक दिशा मिल जाती है, यानी व्यक्ति आध्यात्म की ओर मुड़ता है और मोक्ष की तरफ बढ़ता है। विशेष रूप से यदि केतु और गुरु यदि कुंडली के नवम भाव में इनकी युति बने या कुंडली के अष्टम भाव में बन जाए, केतु क्योंकि केतु कुंडली के अष्टम भाव में कारक ग्रह होते हैं, ठीक है, और गुरु यहाँ पर यदि बैठेंगे तो हालांकि गुरु अपेक्षित थोड़े से कमजोर यहाँ पर हो जाएंगे, परंतु गुरु इतने कमजोर भी यहाँ पर नहीं होंगे, ठीक है। तो ये भी एक अच्छी और शुभ स्थिति होती है। मित्रों अगली बात इस प्रकार से, यदि केतु मंगल ग्रह के साथ बैठ जाए, किसी भी भाव में यदि मंगल ग्रह बैठे हुए हैं वहां पर केतु ग्रह भी यदि आकर बैठ जाए तो केतु के अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि मंगल ग्रह कुंडली में कारक ग्रह होना चाहिए और शुभ भावों के अंदर बैठा हुआ होना चाहिए, क्योंकि केतु जब साथ बैठेंगे तो मंगल का जो बल होगा वो कई गुना बढ़ जाएगा। यानी केतु मंगल के साथ बैठेंगे तो angarak yog का निर्माण करते हैं। मंगल माने अग्नि, ठीक है, केतु एक वायु तत्वीय ग्रह है, जब अग्नि को वायु का साथ मिलेगा तो मंगल की ताकत कई गुना बढ़ेगी। अब सवाल उठता है कि केतु यदि सॉरी मंगल यदि अशुभ ग्रह हुआ तब केतु के साथ बैठ जाने के कारण मंगल के अशुभ प्रभाव में भी वृद्धि होती है, ये हमें ध्यान रखना होगा। इसीलिए मंगल यदि कारक ग्रह है, जैसे कि मेष लग्न की कुंडली हुई, ठीक है, कर्क लग्न और सिंह लग्न, वृश्चिक लग्न, धनु लग्न और मीन लग्न, इनमें मंगल ग्रह कारक होते हैं। और मंगल ग्रह यदि शुभ भावों के अंदर इन केंद्र के घरों में या त्रिकोण भाव में बैठ जाए तो यहाँ पर मंगल की शक्ति कई गुना बढ़ जाएगी और उस भाव से संबंधित शुभ रिजल्ट आपको देखने को जीवन काल में मिलेंगे। अब फल क्या होंगे, देखिए फल निर्भर करेगा कि किस भाव में ये युति बन रही है, ठीक है, उसके हिसाब से फल व्यक्ति को मिलता। आइए अगले महत्वपूर्ण बिंदु की बात करते हैं। देखिए केतु को नाना का प्रमुख कारक ग्रह माना गया है, इसलिए नाना पक्ष से विवाद करने से बचना चाहिए, ठीक है। मामा से विवाद हुआ, नाना जी से विवाद हुआ, इनसे विवाद नहीं करना है, क्योंकि यदि आप इनसे विवाद करेंगे तो केतु ग्रह बुरा प्रभाव देते हैं। जिस प्रकार राहु को दादा का प्रमुख कारक ग्रह माना गया, उसी प्रकार केतु को नाना का प्रमुख कारक ग्रह माना गया है। तो आप नाना जी से अपना व्यवहार अच्छा रखें, केतु आपको सामान्यतः अच्छे रिजल्ट देगा।
आइए अब अगले बिंदु पर विचार करते हैं। देखिए, केतु किसी भी भाव में बैठा हुआ है, वहां पर राशि का अंक यदि आठ लिखा हुआ है तो इसका मतलब है वृश्चिक राशि, और वृश्चिक राशि में बैठा हुआ केतु सामान्यतः अच्छे रिजल्ट देता है। यानी केतु जिस भाव में बैठता है वहां पर अस्थिरता लाता है, ये कंफर्म है। परंतु यदि वृश्चिक राशि में यदि केतु ग्रह बैठा है तो ज़्यादा बुरे फल केतु ग्रह के देखने को नहीं मिलते। ध्यान रखें, केतु ग्रह कुंडली के अष्टम भाव में और कुंडली के ट्वेल्थ हाउस में अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देता हुआ पाया जाता है, क्योंकि कुंडली का ट्वेल्थ हाउस की बात करें तो ये मोक्ष का घर है, ठीक है, खर्चों का घर है। खर्च में हालांकि उतार चढ़ाव बना रहता है यदि केतु अष्टम भाव में, सॉरी ट्वेल्थ हाउस में आकर बैठ जाए, परंतु ये मोक्ष की तरफ व्यक्ति को ले जाता है, यानी अच्छे रिजल्ट देता है, ठीक है, क्योंकि केतु को मोक्ष का कारक माना गया है और ट्वेल्थ हाउस में मोक्ष का विचार करते हैं। अष्टम भाव की बात करें तो देखिए, अष्टम भाव आध्यात्मिक चीज़ों का विचार हम यहीं से करते हैं। व्यक्ति की jyotish शास्त्र के अंदर रुचि है या तंत्र मंत्र यंत्र इन चीज़ों में रुचि है अथवा नहीं, या फिर कह सकते हैं कि धर्म शास्त्रों के अंदर व्यक्ति की गहनता किस प्रकार की, इसे देखने के लिए अष्टम भाव देखा जाता है। तो यहाँ पर जब केतु ग्रह उपस्थित होते हैं तो इन चीज़ों से संबंधित व्यक्ति की लालसा, उत्सुकता बढ़ती है। अब उसी तरीके से केतु मान लीजिए कुंडली के सेकंड हाउस में बैठ जाए, तब केतु ग्रह की जो दृष्टि होगी वो कुंडली के अष्टम भाव पर होगी। तो व्यक्ति के अंदर शास्त्रों को जानने की रुचि होती है, यानी गूढ़ विषयों को जानने की जिज्ञासा व्यक्ति के अंदर बनी रहती है। तो अच्छे रिजल्ट यहाँ पर इसके देखे जा सकते हैं, बशर्ते इनकी नीच दृष्टियाँ ना हो। अब देखिए यहाँ पर इसका दूसरा पहलू ये भी है कि कुंडली के सेकंड हाउस में जब केतु ग्रह बैठेंगे तो उनकी दृष्टि जो है अष्टम भाव पर होगी, तो यहाँ पर राहु होंगे, ठीक है। अब राहु को अष्टम भाव में बैठना, राहु का अष्टम भाव में बैठना सामान्यतः अच्छा नहीं माना गया। क्यों? क्योंकि देखिए राहु यहाँ पर बैठकर छोटी मोटी दुर्घटनाएं, एक्सीडेंट, इस प्रकार के, ठीक है, दिक्कतें ला सकते हैं, यानी व्यक्ति के अंदर जल्दबाजी लाते हैं, तो व्यक्ति को जल्दबाजी से फिर यहाँ पर बचना होगा। लेकिन हम बात कर रहे हैं, क्योंकि आज राहु की बात नहीं कर रहे हैं, हम केतु की बात कर रहे हैं, तो केतु की दृष्टि पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए चीज़ों को, तो केतु की दृष्टि अष्टम भाव पर होने से गूढ़ विषयों के अंदर व्यक्तियों की व्यक्ति की रुचि बनी रहती है। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं कि केतु के फल अलग अलग भावों में क्या होते हैं, तो इसके लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप चैनल पर इसे चेक कर सकते हैं। हालांकि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं उसके लिंक देने का प्रयास करूंगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।